Future maintainable profit. Future में कितना कमाओगे उसकी बात करो। तो अगर फर्म ने कहा जी हमारा तो कोई ऐसा खास खर्चा है नहीं, देखो ऐसा नहीं है कि खर्चा आ नहीं सकता, खर्चा आ सकता है नया, लेकिन आज क्या अंदाज़ा है आपका, कोई ऐसा खर्चा है जो पहले नहीं हो रहा? फर्म कह रही है नहीं, जो हम खर्चा पहले कर रहे थे वही हम आने वाले सालों में करेंगे। लेकिन फर्म ने कहा हाँ हाँ 20 लाख का खर्चा हम अब आने वाले सालों से करेंगे जो हमने अभी तक नहीं किया। तो गुडविल के लिए प्रॉफिट कितना लें? 29 करोड़ 80 लाख। इसको तुम्हें मुश्किल लग रहा है, 1 करोड़ कर देते हैं भाई, 1 करोड़ का खर्चा आने वाले सालों में होगा, तो प्रॉफिट 30 करोड़ ले लें कि 29 करोड़ ले लें? 29 करोड़। तो अगर कभी क्वेश्चन बोलता है कि हमने आज तक खर्चा नहीं किया, हम आने वाले सालों में करेंगे, 1 करोड़ का खर्चा होगा, तो हम माइनस कर देंगे 1 करोड़। अच्छा, माइनस हर साल से कर दें कि एवरेज निकाल के एक ही बार कर दें, वो बात सेम होगी कि अलग-अलग होगी? तो हम चलेंगे हमारी प्यारी मैथ्स के पास कि भाई मैथ्स तुम बताओ इसमें क्या होगा। मान लो पिछले 3 सालों का प्रॉफिट 20, 20, 20, 21, 20, 22, 3 करोड़ कमाया, 5 करोड़ कमाया, 8 करोड़ कमाया, ठीक है। हम गुडविल के लिए पिछले 3 सालों का एवरेज कंसिडर कर रहे हैं, तो हम इसको एवरेज कर देते हैं, इसको भी हम 5 कर लेते हैं, तो एवरेज प्रॉफिट हमारा 18 अपॉन में 3, 6 करोड़। पार्टनर कह रहे हैं आने वाले सालों से, पार्टनर कह रहे हैं आने वाले सालों से, तुम्हारे बैग में है क्या प्रॉफिट? क्या है तुम्हारे बैग में प्रॉफिट? 1 करोड़, 6 करोड़। पार्टनर कह रहे हैं आने वाले सालों में ना हर साल, हर साल हमारा 1 करोड़ का खर्चा ना और होगा, अभी तक हमने नहीं किया लेकिन आने वाले सालों से होगा। तो आने वाले सालों के लिए हमें जो प्रॉफिट लेना है वो 1-1 करोड़ कम करके लेना है। तो या तो हम ऐसे करें, हमने कहा 2020 का प्रॉफिट अब हम 5 नहीं मानेंगे, हम कितना मानेंगे, 4, क्योंकि आने वाले सालों में कितना खर्चा होना है, 1 करोड़ का खर्चा होना है, तो सबसे माइनस कर दो 1 करोड़।
सबसे माइनस क्यों करना है? क्योंकि हम कह रहे हैं आने वाले हर साल में होगा। इसका मतलब पिछले तीन साल के जो आप प्रॉफिट कंसिडर कर रहे हो, तो आप ये मानोगे ना आने वाले सालों के प्रॉफिट अब पाँच पाँच आठ नहीं है, कितने हैं? चार चार सात। अब करें इसकी एवरेज, पंद्रह बाई तीन पाँच, या फिर या फिर छः करोड़ के एवरेज प्रॉफिट में से एक ही बार माइनस कर दें एक करोड़, तो कितना आया? पाँच करोड़। ये सेम कैसे आ गया? ये क्या जादू है? एवरेज का मतलब क्या होता है? अगर मैंने पिछले तीन सालों का एवरेज किया, एवरेज का मतलब एक साल का प्रॉफिट छः करोड़। हमने कहा ऑन एन एवरेज आप एक साल में कितना प्रॉफिट कमा लोगे? छः करोड़। तो एक साल का प्रॉफिट छः करोड़ है, तो उसमें से एक माइनस कर दो, तो ऑन एन एवरेज आने वाले सालों में कितना कमाओगे? पाँच करोड़। आपने कहा मैथ्स का ये हिस्सा पसंद नहीं आया तो मैथ्स का ये हिस्सा ले लो। आपने कहा मैथ्स का ये हिस्सा पसंद नहीं आया तो मैथ्स का ये हिस्सा ले लो। मैंने कहा भाई पेपर में टाइम बचाओ, पेपर में सबसे बड़ा एसेट कौन सा है? टाइम। तो हम क्यों करेंगे हर साल? हम सीधा क्या करेंगे? एवरेज निकालेंगे और उसमें से हम माइनस कर देंगे। अगर फर्दर आने वाले सालों में कोई खर्चा है तो हम उसको यहाँ पे माइनस कर देंगे।